टूट गया माही का दिल लखनऊ के klrahul की तरह माही के साथ हो गई बदसलूकी। पहली बार बीच मैदान पर dhoni को रोते हुए फैंस ने देखा, आखिरी वक्त में बुरा हुआ मालिक भी शामिल। shubhman gill ने ajitagarkar को दिखाई आंख, बल्ला से इशारा करके कहा रोक कर दिखाओ। दो गेंदबाजों ने दिया माही को धोखा, चेन्नई को हराने के लिए किसने करोड़ों रुपए फेंका। पॉइंट टेबल में चेन्नई के हारते ही भारी उथल पुथल, अचानक तीन मरी हुई टीमों में आ गई जान, साबित हो गया shivam dube एक्सीडेंटल बैट्समैन है, काम के नहीं सिर्फ नाम के हैं। हजारों की भीड़ में पहली बार dhoni की आंखों में आंसू थे। dhoni रो रहे थे क्योंकि dhoni की एक गलती ने उनकी टीम को आईपीएल से बाहर होने के मुहाने पर लाकर खड़ा कर दिया। चेन्नई के लिए सीजन में प्लेऑफ खेलने का सपना करीब करीब चकनाचूर हो चला है। dhoni ड्रेसिंग रूम में बैठकर सिर्फ पछता रहे थे, वो तीन गलती जिस पर वो आंसू बहा रहे थे। लेकिन आज तो MS dhoni के साथ भी वही हो गया जो तीन दिन पहले klrahul के साथ संजीव गोयनका ने किया था। माही भाई को चाहने वाले लोगों का दिल बैठ गया। चेन्नई के हारते ही पॉइंट टेबल में ऐसी तबाही मची कि जिन तीन टीमों की उम्मीदें मुरझा गई थी वो अचानक खड़ी हो गई और जिनके बारे में फैंस मानकर चल रहे थे कि ये प्लेऑफ में पक्का पहुंचेगी, उसी का रास्ता मुश्किल हो गया। आईपीएल 2024 के उनसठवें मुकाबले में गुजरात टाइटंस ने चेन्नई सुपर किंग्स पर बड़ी जीत हासिल की और इस जीत के साथ ही आईपीएल के पॉइंट टेबल में भारी तबाही मचा दी। अहमदाबाद के मैदान पर चेन्नई और गुजरात की भिड़ंत हुई। जैसे आज गुजरात कसम खाकर उतरी थी कि हम तो डूबेंगे सनम, तुम्हें भी लेकर डूबेंगे। गुजरात पर तो पहले ही प्लेऑफ से बाहर होने का खतरा था, लेकिन दूसरी तरफ चेन्नई के लिए भी उसने जाते जाते मुसीबत बढ़ा दी। टॉस हारकर गुजरात बैटिंग करने आई। shubhman gill एंड कंपनी ने पहले बल्लेबाजी करते हुए 232 रन का विशाल स्कोर लगाया। जवाब में चेन्नई सुपर किंग्स एक सौ छियानवे रन बनाने में सफल रही और 35 रन से मैच हार गई। इसके बाद पॉइंट टेबल में सुनामी आ गई। dhoni की टीम के लिए कितनी उम्मीदें बची है जरा देखिए। चेन्नई सुपर किंग्स के खिलाफ मैच जीतकर गुजरात टाइटंस ने आईपीएल 2024 के पॉइंट टेबल में समीकरण में बदलाव ला दिया है। दरअसल shubhman gill एंड कंपनी ने मैच अपने नाम कर प्लेऑफ में जाने की अपनी उम्मीदें जिंदा कर ली। अगर गुजरात अपने बाकी बचे हुए सारे मैच जीत जाता है तो उसके लिए सेमीफाइनल जाने का रास्ता खुल जाएगा। हालांकि एक भी मैच गंवा देता है तो उसको आईपीएल 2024 से बाहर होना पड़ेगा। दूसरी तरफ चेन्नई सुपर किंग्स के लिए आगे की राह और कठिन हो गई, क्योंकि उसके चौथे नंबर को छीनने के लिए Delhi Capitals, Lucknow Super Giants, Royal Challengers Bengaluru और गुजरात टाइटंस के बीच जंग छिड़ गई है। इन टीमों को सीजन के दो-दो मैच खेलने हैं। इस बीच चेन्नई को अपने शानदार नेट रन रेट का फायदा हो सकता है, लेकिन चेन्नई की मुश्किल यह है कि उसका अगला मैच राजस्थान रॉयल्स से है। राजस्थान तो आपको पता ही है कि वो जल्दी मैच हारती नहीं है। दूसरा मैच रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु यानी कि विराट कोहली की टीम से। विराट कोहली की टीम ने अपने फॉर्म में जबरदस्त इजाफा किया है, लिहाजा अब देखना दिलचस्प होगा कि कौन सी टीम टॉप फोर में जगह बना पाती है। बता दें कि आईपीएल 2024 के पॉइंट टेबल में नौवें और दसवें नंबर पर काबिज मुंबई इंडियंस और पंजाब किंग्स का मौजूदा सीजन में सफर खत्म हो चुका है। हालांकि इस हार के बाद dhoni बहुत मायूस दिखे। कुछ मीडिया रिपोर्ट्स में दावा किया जा रहा है कि चेन्नई की टीम मैनेजमेंट ने मैच के दौरान ही dhoni को खरी खोटी सुना दी, क्योंकि चेन्नई टीम मैनेजमेंट का मानना है कि dhoni ने अगर कप्तानी नहीं छोड़ी होती तो टीम आसानी से इस बार भी प्लेऑफ में पहुंच जाती। लेकिन dhoni का कहना है कि हर बार टीम को जीत दिलाने के लिए वो नहीं रहेंगे। ऋतुराज गायकवाड़ को जिस सोच के साथ कप्तानी ट्रांसफर dhoni ने किया था, गायकवाड़ उस पर खरे नहीं उतरे। आपका क्या मानना है, हमें कमेंट करके जरूर बताएं।